Hi students, how are you all. अगर आप एक कॉमर्स स्टूडेंट हैं तो आपने इस वीडियो पर ज़रूर क्लिक किया है और आप कॉमर्स के बारे में जानना चाहते हैं कि सर मैं अगर b.COM कर रहा हूं तो उसके बाद क्या सही रहता है, क्या नहीं रहता है, और इसीलिए आप सब लोग इंटरेस्टेड हैं। तो स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज मैं बात करूंगा, देखो b.COM एक ऐसा कोर्स है जो बहुत सारे बच्चे करते हैं। मतलब एक हंड्रेड स्टूडेंट्स में तो मैं देखूँ तो सेवेंटी से एट्टी स्टूडेंट b.COM ही करते हैं, क्योंकि जब किसी स्टूडेंट के पास आफ्टर ट्वेल्थ कोई मेजर रीज़न नहीं होता किसी कोर्स को करने के लिए तो वो अपने लिए b.COM कर लेता है। लेकिन b.COM के बाद भी कुछ कोर्स ऐसे हैं, अगर आप इन्हें कर लेते हो तो यहाँ पे आप अपने Career के साथ खिलवाड़ कर रहे हो, यानी कि स्पॉइल कर सकते हो, क्योंकि इन कोर्सेज के बाद ना Career में बहुत कम चांसेस हैं ग्रो करने के। कुछ चीज़ें हैं जो माइनस पॉइंट्स हैं, वो मैं आपको ये भी मतलब खाली ये नहीं बताऊंगा कि ये कोर्स नहीं करने हैं आपको, मैं ये भी बताऊंगा कि इन कोर्स को क्यों नहीं करना है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अगर आप एक कॉमर्स स्टूडेंट हैं, this video can change your life easily, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको बताई जाती हैं अपने इस चैनल पर कि आप कैसे ग्रो कर सकते हो अपने Career को लेकर, जॉब्स को लेकर, कोर्सेज को लेकर। तो लास्ट तक जरूर से देखना। तो बात करते हैं आज की ऐसी वीडियो की जिसमें हम बात करेंगे पांच कोर्सेज जो आपको बिल्कुल नहीं करने हैं। अगर आप अभी b.COM में हैं, ट्वेल्थ में हैं, कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, तो आगे जाकर बिल्कुल याद रखिएगा। मैं ज़रूर कहूँगा कि ये पांच कोर्स कहीं पे नोट करके रख लो, क्योंकि उसके पीछे मेजर रीज़न है। और ऐसे ही मैं एक दो मिनट में सोच के हवा में नहीं वीडियो बना रहा हूँ, पिछले तेरह साल से मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ as a teacher, as a guider, as a counsellor. Then उसके बाद आपके लिए चीज़ें बताऊँगा और मेजर रीज़न के साथ बताऊँगा। तो चलिए, चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। And thank you so much, be a part of Accountanc Guruji. आपकी फैमिली तीन लाख की फैमिली हो चुकी है। And guys, this is a great opportunity कि आप मैक्सिमम लोगों को जोड़ें इसमें और ज़्यादा इन्हेंस करें। और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, ऐसे ही प्यार अपना देते रहिएगा। तो चलिए, सबसे पहला जो कोर्स होने वाला है ना गाइज, वो होने वाला है आपका एम कॉम। अब एम कॉम क्यों? क्योंकि मैंने अभी रिसेंटली कुछ दिनों पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें रीज़न भी दिया था कि एम कॉम आपको क्यों नहीं करना है। कुछ ही बच्चों को मैंने कहा था जिन्हें एम कॉम करना है। देखो, हर चीज़ के अगर हम कहें तो एरिया होता है जो कि हम कहेंगे कि हाँ आप कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, यानी कि एक्सेप्शनल केस हर जगह होता है। एम कॉम की अगर बात करें तो जिसे अकाउंटेंट बनना है, जिसे टीचिंग लाइन में जाना है, जिसे खाली ऑर्डिनरी एक पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स करना है, उसके लिए तो ठीक है। लेकिन बाकी अगर मैं कहूँ आपसे तो आपके लिए एम कॉम करना वर्थ इट नहीं है। रीज़न, एक तो b.com आपने ऐसा कोर्स कर लिया जिसमें आपको कोई स्पेशलाइजेशन नहीं है, ऊपर से आप एम कॉम भी ऐसा कोर्स कर लोगे जिसमें आपको कोई स्पेशलाइजेशन मिल ही नहीं रहा है, कोई आपको स्किल्स नहीं मिल रहा है, तो After b.com आप कहीं जॉब के लिए जाओगे तो उसके बेसिस पर आपको कोई फिक्स जॉब नहीं मिलने वाली।
अगर मिल भी गई तो कोई ऑफिस में जॉब मिल जाएगी, छोटे मोटे अकाउंटेंट की जॉब मिल जाएगी। लेकिन वो होता है ना कि सर मेरा पैकेज लग गया तीन लाख का, पाँच लाख का या दस लाख का, वो वाली बात नहीं होती। जिस कारण से मैं कहूँगा कि जो दो साल हैं आपके, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एम कॉम करने के बाद आपकी एज हो जाएगी ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर, और उस एज में हमें स्ट्रगल करना सही नहीं लगता, हमें स्टेबल होना बहुत ज़रूरी है। तो मुझे लगता है कि b.COM के बाद आप एम कॉम ना करके या ये जो कोर्सेज बता रहा हूँ ये ना करके कुछ स्किल बेस्ड कोर्स कर सकते हैं। कुछ ना कुछ तो करेंगे ना आप, तो वो कोर्स होने चाहिए करियर ओरिएंटेड। डिमांड, मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी है, उसमें बता रखा है आपको कि भाई करियर ओरिएंटेड कौन से कोर्स होते हैं, फिलहाल कौन सी डिमांड चल रही है, ठीक है, और क्या कहते हैं सिनेरियो क्या कह रहा है, करंट सिनेरियो, डिजिटल मार्केटिंग की तरफ जाना चाहिए या एसईओ की तरफ जाना चाहिए या कंप्यूटर अकाउंटिंग की तरफ जाना चाहिए, एप्लीकेशन डेवलपमेंट की तरफ जाना चाहिए, डिज़ाइनिंग की तरफ जाना चाहिए, होटल मैनेजमेंट हो गया, लैंग्वेज डिप्लोमा हो गया। तो ये सब चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही हैं। जैसे आपको पता होगा कुछ शॉर्ट टर्म कोर्स आ चुके हैं, जैसे बिजनेस डेवलपमेंट एक आ जाता है, BDE business development executive, companies hire करती हैं, पाँच पाँच छः छः लाख का पैकेज देती हैं। अगर वो कोर्स आपने कर लिया तो आपकी मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब लग सकती है, लेकिन एम कॉम करके नहीं लगेगी। सो एम कॉम को कट कर देते हैं, बिल्कुल नहीं करना। सेकंड पे आते हैं एम बी ए। अब आप कहेंगे सर एम बी ए से तो करके लोगों का पैकेज लग रहा है। अब मैं बताऊँ, देखो, या तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स हो, आप पढ़ाई में बहुत अव्वल हो, आपने कैट एग्ज़ाम का मतलब कॉमन एडमिशन टेस्ट जो होता है कैट एग्ज़ाम, उसे आपने क्वालिफाई कर लिया, अच्छी रैंक आपकी आ गई और आपको इंडिया के टॉप कॉलेज आई आई एम्स मिल गए, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, तब तो बल्ले बल्ले है आपकी। लेकिन अगर आपने कैट एग्ज़ाम नहीं दिया, आप डायरेक्ट कहीं पे एडमिशन लेते हो, गली मोहल्ले शहर नुक्कड़ कहीं पे कोई इंस्टीट्यूट या university है छोटी मोटी प्राइवेट जहाँ से आप एमबीए कर रहे हो, तो यार उस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। घर वालों के दो चार लाख भी ख़राब करोगे, उसके बाद जॉब के नाम पे आपको बीस हज़ार रुपये की जॉब पर मंथ की पकड़ा दी जाती है, जिसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रगल होता है और एक लाख पर मंथ सैलरी पर पहुँचते पहुँचते आपकी उम्र निकल जाती है। तो कोशिश करें कि एमबीए के रिलेवेंट एक कोर्स है जिसका नाम है पीजीडीएम। इसने धूम मचा रखी है आज की डेट में। मैंने कई वीडियो में बताया कि एमबीए में क्या है। अब सबसे बड़ी कमी क्या है एमबीए की? एमबीए के अंदर थ्योरी सत्तर परसेंट है, प्रैक्टिकल तीस परसेंट है। अपोजिट कर लो, पीजीडीएम में थ्योरी तीस परसेंट है और प्रैक्टिकल सत्तर परसेंट है। प्लस एमबीए में पिछले तीस साल से सिलेबस चेंज ही नहीं हुआ, वही सब पढ़ाते जा रहे हैं, मैनेजमेंट मैनेजमेंट। पीजीडीएम में आज की करंट, आपने जो नीश चूज करी उस नीश में, उस ट्रेड में डिमांड में क्या है, करंट में क्या चल रहा है, देश की रिक्वायरमेंट्स क्या है, उसको लेकर पढ़ाया जाता है।
और आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल वे में समझाया जाएगा। तो चूंकि आप प्रैक्टिकल समझ रहे हो, करंट सिचुएशन को समझ रहे हो, तो पढ़ाई में मज़ा आता है, इंटरेस्ट बनता है और बच्चा अच्छे से कंपनी के इंटरव्यूज़ भी क्रैक कर लेता है। और कंपनी अगर दो स्टूडेंट बैठे हैं, एक एमबीए करा हुआ, एक पीजीडीएम करा हुआ, तो वो पीजीडीएम वाले को पहले हायर करेंगे। उसका रीज़न है कि वो अच्छे से इंटरेक्ट कर पाए, क्योंकि उसने प्रैक्टिकल नॉलेज ले रखी है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि भाई एमबीए तो भाई मत करना। अगर आपको कहीं पीजीडीएम में अच्छा कॉलेज मिल रहा है, अच्छा कॉलेज नहीं होता पीजीडीएम कराते हैं इंस्टीट्यूट, ऑनलाइन कर लो चाहे ऑफलाइन कर लो, तो आप ज़रूर करें। और अच्छा कॉलेज कहाँ से मिलेगा, चलो इसकी बात करते हैं। तो हर बार की बात मैं अगेन आपको बताना चाहूँगा, आज के टाइम पे एक अच्छा कॉलेज, अच्छी university सर्च करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि फ्रॉड बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दिखाया कुछ जाता है, मिलता कुछ है, और किसी के कहने पर तो बिल्कुल मत जाना। एक वेबसाइट है, इसका नाम है COLLEGE VIDYA, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको किसी भी कोर्स के बारे में पता करना है, आप दो मिनट के अंदर यहाँ पर डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़, जो यहाँ पर सौ से ज़्यादा ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज़ हैं, पाँच सौ से ज़्यादा experts हैं, तो यहाँ पे आप क्या कर, क्या कर सकते हो, कंपेयर कर सकते हो डिफरेंट फैक्टर से। मान लीजिए आपने तीन university सेलेक्ट की जो आपके आसपास पड़ रही हैं, फीस स्ट्रक्चर ठीक है, फैकल्टीज बढ़िया है, प्लेसमेंट्स हंड्रेड परसेंट है, और उनमें भी आपको बेस्ट चूज़ करना है, तो दो मिनट में कंपैरिजन कर लो। प्लस यहाँ पे आपको, आपको ऑनलाइन जो अगर किसी भी तरह से ऑडियो और वीडियो में काउंसलिंग आपको यहाँ पर मिल जाती है, सपोर्ट आपको यहाँ पर मिल रहा है, इंस्टेंट आप यहाँ पे दो मिनट के अंदर सोल्यूशन ले सकते हो, कंपेयर कर सकते हो। करना क्या है, आपको यहाँ पे जाना है। आप सपोज पीजी कोर्स पे जा रहे हो After B.COM, तो आपको कोई भी चीज़ है, जैसे आपको पीजीडीएम करना है, तो यहाँ पे आप देखो ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, तो ये आ गया ऑनलाइन पीजी डिप्लोमा। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे आपको अपना नेम वगैरह डाल देना है, ईमेल एड्रेस वगैरह डाल देना है, मोबाइल नंबर डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डाल देनी है। बस आपको यहाँ पर अपने स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, सिटी सेलेक्ट कर लेनी है, और उसके बाद स्पेशलाइजेशन आप चाहो तो सेलेक्ट कर लो, नहीं तो आप फाइंड पे क्लिक कर दो। कुछ, कुछ ही यहाँ पे आपका जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे आप कर, करंटली जॉब कर रहे हो क्या, कितनी सैलरी तो कितनी फ़ीस तक चाहिए आपको, कितनी परसेंट है आपकी, ये सब देने के बाद आपका यहाँ पर सबमिट करके आपकी यूनिवर्सिटीज़ आ जाएंगी। उन यूनिवर्सिटीज़ को आप कंपेयर कर सकते हो। ये देख सकते हैं आपके सामने डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ आ गई। अब आप किसी भी university को यहाँ पे चूज़ करके कंपेयर कर सकते हो। मान लीजिए मैंने दो university सेलेक्ट कर ली और मैंने कंपेयर पे क्लिक किया, आपके सामने हर चीज़ों में कंपेयर कर सकते हो, faculties, certificate, placements, review, everything, fees structure वगैरह। और यहीं के आप जाकर क्लिक करके वहीं के वहीं अप्लाई भी कर सकते हो। तो ये है इस वेबसाइट की खास बात। और सबसे बड़ा इसका यूएसपी क्या है कि यहाँ पे आपको एडिशन से लेके प्लेसमेंट तक का फुल सपोर्ट मिलता है, आपको फ्रॉड होने से बचाया जाता है और आपको हर चीज़ में गाइड किया जाएगा। आजकल कहीं किसी university में जाके आपको कोई जानकारी चाहिए, आप मेल करोगे महीनों में रिप्लाई आता है, लेकिन यहाँ पे आपको पूरा सपोर्ट मिलता है। और साथ में जहाँ पे भी आप एडिशन लोगे ना, आपका वो किस्तों में हो जाएगा, EMI बेसिस पे, जो एक अच्छी बात है। तो ट्राई करना, आप चाहे पीजीडीएम के लिए देख रहे हो या कोई और डिप्लोमा या कोई और कोर्स, यूजी कोर्स, कोई भी, तो हाँ लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, गो देयर एंड अप्लाई।
बात करते हैं नेक्स्ट की, तो वो आता है एम ए। एम ए देखो, मास्टर ऑफ आर्ट बी ए के बाद किया जाता है, लेकिन बहुत सारे बी कॉम वाले कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें लगता है कि चलो पढ़ाई तो हो ही जाएगी, कम से कम मैं एक मास्टर डिग्री वाला तो कहलाऊंगा। लेकिन दोस्त, ऐसी डिग्री से क्या फ़ायदा जिसका कोई फ़ायदा ही नहीं हो। एम ए वो कर रहे हैं आज की डेट में जिन्हें टीचिंग लाइन में जाना है, वरना एम ए का कोई ख़ास फ़ायदा नहीं है। हाँ, अगर आप हिंदी से, संस्कृत से एम ए करते हो तो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के संसद में या कुछ डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जहाँ पे हायर कर लेते हैं पोस्ट ग्रेजुएट को। जैसे आरबीआई में भी एक पोस्ट होती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में, वहाँ पे हायर कर लेते हैं, लेकिन उसके अलावा कोई होप नहीं है। तो देखो, ऐसे कोर्स करने से क्या फ़ायदा जिसका कोई Career ओरिएंटेड कोर्स ना हो, जिसका कोई स्किल्स ना मिले, तो मैं कहूँगा इससे भी बचे रहें। नेक्स्ट बात करते हैं बीएड। अब कुछ बच्चों को ना टीचर बनने का भूत सवार होता है, कॉमर्स वाले बच्चों को खासकर। लेकिन मैंने आपको कई बार बता चुका हूँ कि कॉमर्स में एक तो कॉमर्स ऑप्शनल सब्जेक्ट है। आपके शहर में अगर दस इंटर कॉलेज हैं, यानी कि सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, तो वहाँ पर दस में से पाँच में या चार में ही कॉमर्स होगी, बाकी में नहीं होगी। और होगी तो वो भी ऑप्शनल होती है, तो उसमें दो टीचर ही होते हैं। अगर और सब्जेक्ट की बात करें मैथ्स की, तो वहाँ पे पांच टीचर होंगे, क्योंकि मैथ कंपलसरी सब्जेक्ट है। तो ऑप्शनल होने की वजह से जब भी वैकेंसी निकलती है लिमिटेड निकलती है, पचास, सौ, दो सौ, और जब लोग फॉर्म भरते हैं तो लाखों की संख्या में भरते हैं, जिस कारण से बहुत ज़्यादा मेरिट आनी चाहिए, अच्छी आपको नॉलेज चाहिए, तभी आप टीचर बन सकते हो गवर्नमेंट। दूसरा, कॉमर्स की इतनी सारी चीज़ें हैं, आप कोई कॉस्ट अकाउंटिंग ले लो, फिनेंशियल ले लो, स्टेटिक्स ले लो, इकोनॉमिक्स ले लो, ये सब मैनेजमेंट ले लो, बैंकिंग ले लो, उन सब के क्वेश्चन एंट्रेंस में आते हैं जो कि सब नहीं कर पाते। तो जो बच्चे b.com के बाद बीएड करते हैं, अगर वो अकाउंट्स में बहुत अच्छे हैं, अपने सब्जेक्ट में डीप पकड़ है उनकी, तो ही करें, वरना बीएड का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं देख रहा हूँ फिर प्राइवेट कॉलेजेस में दस दस हज़ार की नौकरी करते पाए जाते हैं। अच्छा है कि देखो बीएड करने पे आज की डेट में एक लाख रुपए कम से कम लगता है। उससे अच्छा आप कोई ऐसा कोर्स कर लो जहाँ पे जॉब भी आपको अच्छी मिल जाए, जब इतना पैसा आप लगा ही रहे हो। तो बीएड का मुझे नहीं लगता कॉमर्स वालों के लिए कोई ख़ास मतलब है। जिन्हें टीचिंग में जाना है, स्टार्टिंग से सोच रखा है, वो कर सकते हैं, बाकी ना करें। एक बच्चे क्या करते हैं, टैली सीखने के साथ साथ कोडिंग का कंप्यूटर कोर्स कर लेते हैं। भाई क्वेश्चन आता है कि तुम्हें कॉमर्स के स्टूडेंट हो, तुम्हारा कोडिंग से क्या मतलब? लेकिन बच्चों को बस छुट्टियाँ चल रही हैं, कर लिया। कई बार देख लिया मैंने, बहुत सारे बच्चों से मेरी बात हो चुकी है, भाई क्या कर रहे हो सर, मैंने ना कंप्यूटर का एक कोर्स ले लिया है, सस्ता पड़ रहा है। मैंने क्या हो गया सर, उसमें टैली भी सिखा रहे हैं, कोडिंग भी सिखा रहे हैं, लैंग्वेजेस भी सिखा रहे हैं, जावा भी सिखा रहे हैं। मैंने कहा भाई इन सबका करेगा क्या तू, तुझे अकाउंटेंट बनना है, बैंक की तैयारी तुम कर रहे हो, है ना, तुम्हें और कुछ एमबीए तुम करना चाहते हो, फिर क्यों ये कोर्स? ऐसे कोर्स का क्या फ़ायदा जिसका यूज़ ना हो। या तो आप ऐप डेवलपमेंट बनो, डेवलप करो तो आपके काम भी आएगा, वेबसाइट डेवलपमेंट में काम आता है।
पाइथन वगैरह यहाँ का क्या काम? तो इसलिए मैं कहूँगा इससे भी अवेयर रहे, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको करना है तो करंट डिमांड में क्या है, आपका इंटरेस्ट क्या कहता है, आप जिस इंटरेस्ट से आगे बढ़ना चाहते हो उसके लिए कौन सा कोर्स इंपॉर्टेंट है वो करिए। और अगर आपको कोई जानकारी चाहिए कि सर मेरे लिए बता दो कौन सा कोर्स अच्छा रहेगा प्लीज़, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपनी मैसेज सेंड करें, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you so much. Link in the description. Go Instagram and search SBJ classes.